ये लैपटॉप है M S I G F sixty three thin. इस पर बहुत सारे वीडियोस हमने बना रखे हैं और ये वीडियो भी एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। बहुत सारे लोगों को इस वाले लैपटॉप में Battery Draining के बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, तो इस वाले वीडियो में हम बताएंगे आपको कि कैसे सॉल्व करना है Battery Draining प्रॉब्लम्स को। और मुझे Instagram पे भी बहुत सारे लोगों ने यही क्वेश्चन पूछा था कि बहुत जल्दी इसकी बैटरी ड्रेन हो रही है तो क्या क्या करें। तो इसके बहुत सारे रीजंस होते हैं, हम सारे रीजंस के सॉल्यूशंस आपको बताएंगे। तो let's start. Firstly, अगर आप गेमिंग कर रहे हो तो ये वन पॉइंट फाइव आवर का आपको बैटरी लाइफ दे देगा। अगर आप नॉर्मल यूसेज कर रहे हो तो आपको फोर आवर की बैटरी लाइफ ये दे देगा। अगर आपको इससे कम बैटरी लाइफ मिल रहा है, मतलब आपको कुछ दिक्कत हो रहा है लैपटॉप में, और आपको ये जो पॉसिबल सॉल्यूशन है जो मैं बताने वाला हूँ वो आपको ट्राई आउट जरूर करना चाहिए। आप अपने पावर एलईडी लाइट के कलर को चेक करो, अगर वो ऑरेंज है इसका मतलब ये है कि Graphic Card जो है वो हमेशा यूज हो रहा है ऑल the time. इस वजह से आपको नॉर्मल यूसेज में भी बहुत ही कम बैटरी लाइफ देखने मिल रही है। अगर वो व्हाइट है तो कोई दिक्कत नहीं है, व्हाइट मतलब जो आपका Graphic Card है वो यूज नहीं हो रहा है और उस केस में आपको फोर आवर्स की बैटरी लाइफ देखने मिल जाएगी। बट ऑब्वियसली जब आप गेम खेलोगे तब उसका कलर जो है वो ऑरेंज होना चाहिए, वहां पर Graphic Card यूज होता है, तो आपको एक डेढ़ घंटे की बैटरी लाइफ देखने मिल जाएगी गेमिंग में। अब इसके जो पॉसिबल रीजंस है वो ये है कि आप कई बार एक्सटर्नली सॉफ्टवेयर डाउनलोड करते हो और वो ड्राइवर में चेंजेस ला देता है, इस वजह से Graphic Card जो है वो हमेशा यूज होता है और ऑरेंज कलर हमेशा दिखाता है। तो इसको सॉल्व करने के दो मेथड्स है। फर्स्टली आप कंट्रोल पैनल में जाओ, अनइंस्टॉल प्रोग्राम में जाओ और वहां पर एनवीडिया के रिलेटेड जितने भी सारे ड्राइवर्स है या फिर जितने भी ऑप्शंस दिख रहे हैं आपको एनवीडिया के रिलेटेड सारी चीजों को अनइंस्टॉल करो और उसके बाद msi के वेबसाइट पे जाओ, अपना मॉडल नंबर सर्च करो और वहां पर जाके ड्राइवर के ऑप्शंस में आप एनवीडिया का जो Graphic Card ड्राइवर है उसको डाउनलोड करो। इस पे मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखा है तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके चेकआउट कर सकते हो और ड्राइवर कैसे इंस्टॉल करना है सारी चीजें मैंने बता रखी है, तो वहां से इंस्टॉल कर सकते हो। और सेकंड सॉल्यूशन ये है कि आप डिवाइस मैनेजर में जाओ और वहां पर डिस्प्ले अडाप्टर का एक ऑप्शन होगा, उसको आप एक्सपांड करो, उसके अंदर आपको एक एनवीडिया का ऑप्शन देखने मिलेगा, वहां पर जाके आप उसको डिसेबल कर दो और एक बार लैपटॉप को रिस्टार्ट कर दो, फिर जो ऑरेंज लाइट है वो वाइट में टर्न हो जाएगी। और जब भी आप गेमिंग करने जाओगे तब वापस से उसी डिवाइस मैनेजर में जाके उसी डिस्प्ले अडाप्टर के ऑप्शन में जाके एनवीडिया का जो ऑप्शन है उसको एनेबल कर देना सिर्फ गेमिंग करते वक्त। इन दोनों में से कोई एक जो मेथड है वो वर्क कर जाना चाहिए। मोस्टली जो सेकंड वाला मेथड है वो ज़्यादातर वर्क कर जाता है, पर फर्स्ट वाला भी आप ट्राई करना क्योंकि ड्राइवर्स भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ड्राइवर्स अगर प्रॉपर नहीं रहेंगे तो आपका जो लैपटॉप है वो बैटरी तो कम देगा प्लस वो हीट भी ज़्यादा करेगा, तो आपको दोनों ऑप्शन ट्राई करने हैं। और अगर आपका पावर एलईडी कलर वाइट है उसके बाद भी आपको लैपटॉप में कम बैटरी लाइफ देखने मिल रही है, उसका मतलब ये है कि आप लैपटॉप को ढंग से यूज़ नहीं कर रहे हो। मतलब अगर आप नॉर्मल यूसेज कर रहे हो तो आप जो बैटरी परफॉर्मेंस है उसको बैटरी सेविंग मोड पर रख सकते हो और सिर्फ गेमिंग करते वक्त और जो हैवी टास्क है लाइक फोटोशॉप, वीडियो एडिटिंग या फिर थ्री डी टास्क, ये चार जो मेथड्स है, ये जो चार टास्क है वही सारे टास्क करते वक्त सिर्फ आपको बैटरी परफॉर्मेंस को हाई परफॉर्मेंस मोड पे रखना है, बाकी सारे टाइम आपको उसको बैटरी सेविंग मोड पे रखना है, तब जाके आपको एक अच्छी बैटरी लाइफ देखने मिलेगी। और आपको हर थ्री मंथ्स में बैटरी कैलिब्रेशन परफॉर्म करना है MSI Dragon Center में जाके, उस वजह से जो बैटरी हेल्थ है वो भी बहुत अच्छी होगी। और मोस्टली जितने सॉल्यूशंस मैंने बताया, अगर आपने इसको ट्राई कर लिया तो आपकी जो Battery Draining प्रॉब्लम है वो टोटली सॉल्व हो जाएगी। आपको अलग से कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, आपको एक्सटर्नली सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने की कुछ ज़रूरत नहीं है, वो और ज़्यादा बैटरी खाएगी। तो बस इतना ही था इस वाले वीडियो के लिए। अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करो और Subscribe करो, और अगर आपका अभी भी कुछ सवाल है तो Instagram पे फॉलो करो, वहाँ पर कम्युनिकेट करना ईजी हो जाता है और हम सॉल्व कर देंगे आपकी प्रॉब्लम Instagram पे। और हम नेक्स्ट वाले वीडियो में और भी कुछ इंटरेस्टिंग सी चीज़ करने की कोशिश करेंगे। और ये रिक्वेस्टेड वीडियो था, मैं सोच रहा हूँ हर दो हफ्ते में एक रिक्वेस्टेड वीडियो तो ज़रूर बनाऊँ। बाय।